Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, PVR Inox की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। गाइस, सेकंड क्वार्टर और हाफ ईयर एंडेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। हम लोग वन बाय वन कवर करेंगे, पहले कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स को कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, हम लोग आ चुके हैं कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स में, मिलियंस में नंबर दिए गए हैं। इनकम की बात करें 2023.7 करोड़ का पिछले क्वार्टर में टू थर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन पॉइंट एट करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 702 करोड़ का इनकम है, जो कि quarter on quarter year on year दोनों के इनकम में तेजी देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 1802 करोड़ का पिछले क्वार्टर में 1437.7 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 812 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस इंक्रीज किया। लेकिन गाइस, एक अच्छी बात इस बार निकल के आया कि कंपनी का पहले लॉसेस हो रही थी, कई क्वार्टर से कंपनी को लॉसेस हो रहा था, लेकिन इस बार कंपनी को प्रॉफिट हुआ है, जो कि प्रॉफिट इस बार निकल के आया है। अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 221.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 107.9 करोड़ का लॉसेस है और सितंबर 22 क्वार्टर में 110 करोड़ का लॉसेस है। Quarter on quarter year on year में बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिला है इस बार का। नेट प्रॉफिट है 166.2 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 82 करोड़ का और लॉसेस था और सितंबर 22 क्वार्टर में 71.5 करोड़ का लॉसेस था। Quarter on quarter year on year में स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिला है। ईपीएस 16.91 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो मूवी एग्जीबिशन अदर्स, जिसमें इंक्लूड है movie production and distribution etcetera, फिर इन दोनों से रेवेन्यू कंपनी जनरेट कर रहा है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ इस बार देखने को मिल रहा है, बहुत स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देखने को मिला है। अगर डेट इक्विटी रेशियो की बात करेंगे तो 0.23 टाइम्स का देखने को मिल रहा है, जो कि इस बार का डेट जो है लगभग लगभग बहुत ही ज़्यादा रिड्यूस किया है पिछले क्वार्टर पिछले साल से। और अगर हम ऑपरेटिंग मार्जिन की बात करेंगे तो thirty five point zero sorry thirty five point three four percent का है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिल रही है। और इसका अगर हम लोग नेट प्रॉफिट मार्जिन 8.21% का पहले लॉसेस था, इस बार मार्जिन बहुत अच्छी ग्रोथ हुआ है। अगर हम इसके स्टैंडर्ड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करें, देखिए कंसोलिडेटेड तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। स्टैंडअलोन में इनकम है 1959.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1290 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 670.4 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 1737.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1396.8 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 778.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। इसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर देखें 221.9 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में लॉस था 106.7 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में भी लॉसेस था 108 करोड़ का। Quarter on quarter year on year में बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिला है।
नेट प्रॉफिट लॉस है 165.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 80 करोड़ का लॉस है और सितंबर 22 क्वार्टर में 69 करोड़ का लॉसेस है। Quarter on quarter year on year में स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिला है। ईपीएस 16.87 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में स्ट्रॉन्ग ग्रोथ हुआ है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट निकल के आया बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट निकल के आया। पहले कंपनी को लॉसेस हो रहा था, अब कंपनी प्रॉफिट की ओर बढ़ती हुई नजर आई है। तो कह सकते हैं कंपनी आने वाले टाइम में और भी अच्छी प्रॉफिट कर सकती है, अच्छी परफॉर्म कर सकती है। तो गाइस यहाँ पे ओवरऑल अच्छी रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.